ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं दीप्ति चंद्रा। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि किसानों को उनके खेतों तक सुविधाजनक पहुंच के लिए प्रदेश में जल्द ही धरसा विकास योजना शुरू की जाएगी। केंद्रीय इस्पात मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान कल भिलाई इस्पात संयंत्र के नवनिर्मित जंबो कोविड केयर सेंटर का वर्चुअल रूप से उद्घाटन करेंगे। राज्य सरकार की कथित विफलताओं के बारे में जनता को जागरूक करने के लिए भारतीय जनता पार्टी बारह जून से महाअभियान चलाएगी और प्रदेश में आगामी एक दो दिनों में मानसून के सक्रिय होने की संभावना, मौसम विभाग ने कल कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने की चेतावनी दी। कोरोना संक्रमण को देखते हुए श्रोताओं से अपील है कि लापरवाही न बरतें और इन आसान उपायों का पालन कर सुरक्षित रहें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएं, चेहरा साफ रखें और टीका जरूर लगवाएं। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। छत्तीसगढ़ के लिए हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य चार और शून्य सात सात एक दो दो तीन पांच शून्य नौ एक। साथ ही राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य सात पांच।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि किसानों को उनके खेतों तक सुविधाजनक पहुंच के लिए प्रदेश में जल्द ही धरसा विकास योजना शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री वृक्षारोपण योजना को राजीव गांधी विकास न्याय योजना से जोड़ते हुए किसानों के लिए आय का नया रास्ता खोला जाएगा। मुख्यमंत्री ने आज यह घोषणा अपने निवास कार्यालय में आयोजित एक वर्चुअल कार्यक्रम के दौरान की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बलौदाबाजार, भाटापारा और महासमुंद जिले में लगभग पांच सौ पैंसठ करोड़ रूपये की लागत के एक हजार चार सौ तीस कार्यों का लोकार्पण और भूमिपूजन किया। इनमें बलौदाबाजार के लिए दो सौ पंचानवे करोड़ रूपये की लागत के एक हजार एक सौ बहत्तर और महासमुंद जिले के लिए दो सौ सत्तर करोड़ रूपये की लागत के दो सौ अंठावन कार्य शामिल हैं। मुख्यमंत्री कल एक वर्चुअल कार्यक्रम में गरियाबंद और कबीरधाम जिलों में पांच सौ बयासी करोड़ रूपये के एक हजार दो सौ सत्तर कार्यों का लोकार्पण और भूमिपूजन करेंगे।
केन्द्र सरकार ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत तीन लाख इकसठ हजार मकानों के निर्माण के लिए सात सौ आठ प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है। नई दिल्ली में आयोजित केंद्रीय मंजूरी और निगरानी समिति की चौवनवीं बैठक में यह निर्णय लिया गया। बैठक में तेरह राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय में सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा ने अवार्ड दो हजार इक्कीस सौ डेज चैलेंज मिशन की भी शुरूआत की। इस मिशन के सफल क्रियान्वयन के लिए राज्यों, केंद्रशासित प्रदेशों, शहरी स्थानीय निकायों और लाभार्थियों के उत्कृष्ट योगदान और प्रदर्शन को पहचानने की एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा बनाने के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत अब तक कुल एक करोड़ बारह लाख चालीस हजार मकानों के निर्माण की स्वीकृति दी जा चुकी है। इनमें से बयासी लाख पचास हजार मकानों का निर्माण कार्य चल रहा है और अड़तालीस लाख इकतीस हजार मकान लाभार्थियों को आवंटित किए जा चुके हैं। केंद्र सरकार वैक्सीन निर्माताओं से पचहत्तर प्रतिशत कोविड टीके प्राप्त करेगी। ये टीके राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को निःशुल्क प्रदान किए जाएंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कल राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण कार्यक्रम लागू करने के लिए संशोधित दिशा निर्देश जारी किए। ये दिशा निर्देश 21 जून से प्रभावी होंगे। संशोधित दिशा निर्देशों के अनुसार राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को जनसंख्या, बीमारी और टीकाकरण की प्रगति के आधार पर टीकों का आवंटन किया जाएगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमण की दर लगातार घट रही है। राज्य में पॉजिटिविटी दर गिरकर दो दशमलव दो प्रतिशत रह गई है। कल हुए अड़तालीस हजार चार सौ सैंतालीस सैंपलों की जांच में एक हजार एक सौ दो लोग संक्रमित पाए गए हैं। वहीं प्रदेश में रिकवरी दर भी छियानवे प्रतिशत से अधिक हो गई है। प्रदेश में अब तक नौ लाख अस्सी हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। इनमें से करीब अस्सी प्रतिशत मरीजों ने होम आइसोलेशन में इलाज कराकर कोरोना को मात दी है। इधर दुर्ग जिले में कोरोना पॉजिटिविटी की दर एक प्रतिशत से भी कम हो गई है। जिले में कल दो हजार आठ सौ दो सैंपलों की जांच की गई, जिनमें से सत्ताईस नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि कल जिले में एक भी मरीज की मौत नहीं हुई है। इस बीच प्रदेश में कोविड प्रभावित पालकों और बच्चों की मदद के लिए चाइल्ड हेल्प डेस्क बनाई गई है। कोई भी व्यक्ति टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य पांच सात दो तीन नौ छह नौ के अलावा चाइल्ड हेल्पलाइन एक शून्य नौ आठ के जरिए सहायता प्राप्त कर सकता है। राज्य सरकार ने बच्चों के बेहतर इलाज और देखरेख के लिए हर जिले में संस्थाओं को भी चिन्हांकित किया है। इस बीच प्रदेश में लोगों में टीकाकरण को लेकर खासा उत्साह देखा जा रहा है। अब तक प्रदेश में 18 से चवालीस वर्ष की आयु वर्ग के आठ लाख पचासी हजार से अधिक लोगों को कोविड वैक्सीन लगाई जा चुकी है। रायपुर कलेक्टर सौरभ कुमार ने 45 वर्ष आयु वर्ग के नागरिकों के साथ साथ फ्रंटलाइन वर्कर के शत प्रतिशत टीकाकरण पर जोर दिया है।
वहीं दुर्ग जिले में टीकाकरण को लेकर युवाओं में खासा उत्साह देखा जा रहा है। पिछले दो दिनों में अट्ठारह से चवालीस वर्ष आयु वर्ग के आठ हजार से अधिक लोगों ने कोरोना का टीका लगवाया है। इधर आंगनबाड़ी केन्द्रों में भी नियमित टीकाकरण सत्र के अंतर्गत टीका लगवाया जा रहा है। रायपुर के बिरगांव में भी महिलाओं को टीका लगाया गया। साथ ही केन्द्रों में आने वाली गर्भवती और धात्री महिलाओं को कोरोना संक्रमण से बचाव और टीकाकरण की जरूरत तथा महत्व के बारे में जागरूक किया गया। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेन्द्र सिंह ने जिन सरकारी कर्मचारियों की कोविड संक्रमण से मौत हुई है, उनके परिवारों को एक महीने के भीतर पेंशन देने के निर्देश दिए हैं। पेंशन और पेंशनभोगी कल्याण विभाग ने सभी मंत्रालयों, विभागों और लेखा महानियंत्रक के साथ साथ पेंशन वितरण बैंकों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों को इस बारे में निर्देश जारी कर दिए हैं। केंद्रीय इस्पात मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान कल भिलाई इस्पात संयंत्र के नवनिर्मित जंबो कोविड केयर सेंटर का वर्चुअल रूप से उद्घाटन करेंगे। इस सेंटर में एक सौ चौदह बेड हैं। इस मौके पर कोरोना काल के दौरान पीएम केयर फंड से भिलाई के सेक्टर नाइन अस्पताल को उपलब्ध कराए गए मेडिकल उपकरणों के साथ ही कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज की व्यवस्था से जुड़ी एक फिल्म का प्रदर्शन भी किया जाएगा। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है CHHATTISGARH AIR NEWS. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। आदिवासियों के उत्थान के लिए आजीवन संघर्ष करने वाले महान क्रांतिकारी जननायक बिरसा मुंडा की आज पुण्यतिथि है। इस अवसर पर आज राजभवन में आदिवासी समन्वय मंच द्वारा आयोजित वेबिनार को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने कहा कि बिरसा मुंडा ने अपने समय में शोषण के विरूद्ध आवाज उठाई और आम लोगों की समस्याओं को दूर करने का प्रयास किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि वे आदिवासी चेतना के प्रणेताओं में से एक थे। उन्होंने आदिवासियों को एकत्र कर जल, जंगल और जमीन के लिए आंदोलन किया। उनके शौर्य और बलिदान की गाथा आज भी लोगों को प्रेरित करती है।
राज्य की कांग्रेस सरकार के ढाई साल पूरे होने पर 12 से 17 जून तक भारतीय जनता पार्टी एक महाअभियान कार्यक्रम चलाएगी। इस अभियान के तहत पार्टी के वरिष्ठ नेताओं सहित अन्य कार्यकर्ता राज्य सरकार की विफलताओं को लेकर प्रदेश की आम जनता के बीच पहुंचेंगे। आज रायपुर में हुई कोर ग्रुप की बैठक में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने बताया कि 12 जून को प्रदेश के हर जिले में इस अभियान से संबंधित एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की जाएगी। इसके साथ ही तेरह, चौदह और पंद्रह जून को पार्टी कार्यकर्ता हर मंडल के पांच शक्ति केन्द्रों में राज्य सरकार की विफलताओं को लेकर जनता से चर्चा करेंगे। आज हुई बैठक में पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह, प्रदेश सह प्रभारी नितिन नबीन, संगठन महामंत्री पवन साय, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक, सांसद सरोज पांडेय, रामविचार नेताम सहित अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। दुर्ग सांसद विजय बघेल ने राज्य सरकार पर आरोप लगाया है कि खराब खराब हो चुके गोबर को प्राथमिक साख सहकारी समितियों के माध्यम से किसानों को बेचा जा रहा है। उन्होंने कहा है कि सरकार द्वारा खराब गोबर से बनाई जा रही खाद अमानक है, जिसे किसानों को खरीदने के लिए मजबूर किया जा रहा है। श्री बघेल ने बताया है कि गोधन न्याय योजना के अंतर्गत राज्य सरकार ने चवालीस हजार टन गोबर खरीदा। इनमें से केवल एक हजार टन गोबर से ही वर्मी कम्पोस्ट बनाया गया। बाकी तैंतालीस हजार टन गोबर कुप्रबंधन और अव्यवस्था के कारण खराब हो गया, जिसका उपयोग फिर से खाद बनाने के लिए किया जा रहा है। प्रदेश में आगामी एक दो दिनों में मानसून के सक्रिय होने की संभावना है। राज्य के अधिकांश हिस्सों में बादल छाए रहेंगे। प्रदेश में 11 और 12 जून को कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिम मानसून मुंबई और कोंकण सहित महाराष्ट्र के अधिकांश हिस्सों में पहुंच गया है। अगले एक दो दिनों में मानसून के आंध्रप्रदेश और मध्यप्रदेश के कुछ हिस्सों में आगे बढ़ने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी के ऊपर चक्रवाती घेरा बना हुआ है। इसके असर से छत्तीसगढ़ में कल अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा हो सकती है। वहीं कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी बारिश होने और आकाशीय बिजली गिरने की चेतावनी दी गई है। इस बीच प्रदेश में मानसून के आगमन को ध्यान में रखते हुए राज्य कृषि और मौसम विज्ञान विभाग तथा इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के अधिकारियों ने किसानों को खेती खेतों की साफ सफाई और मेड़ों की मरम्मत करने की सलाह दी है। विशेषज्ञों ने कहा है कि किसानों को खरीफ फसल लगाने के लिए बीज और उर्वरक की पहले से व्यवस्था कर लेनी चाहिए। खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री अमरजीत भगत ने कहा है कि उचित मूल्य दुकानों को कम मात्रा में खाद्यान्न मिलने की स्थिति में खाद्य अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आज अंबिकापुर में एक समीक्षा बैठक को संबोधित करते हुए श्री भगत ने कहा कि यदि किसी उचित मूल्य दुकान के संचालक के खिलाफ खाद्यान्न वितरण में लापरवाही की शिकायत सही पाई गई तो उसके खिलाफ कार्रवाई करते हुए लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली को प्रभावी बनाने के लिए सभी उचित मूल्य दुकानों में सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएं और अनाज की दर सूची भी प्रदर्शित की जाए।
महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के तहत वन अधिकार पट्टाधारी परिवारों को सौ दिनों का रोजगार देने में छत्तीसगढ़ देश में पहले स्थान पर है। राष्ट्रीय स्तर पर सौ दिनों का रोजगार देने में वन अधिकार पट्टाधारी के कुल परिवारों में अकेले छत्तीसगढ़ की भागीदारी चवालीस प्रतिशत से अधिक है। इस योजना के अंतर्गत चालू वित्तीय वर्ष के शुरूआती दो महीनों अप्रैल और मई माह में सोलह सौ इक्यासी वन अधिकार पट्टाधारी परिवारों को सौ दिनों का रोजगार दिया जा चुका है। वहीं इस योजना के तहत दिव्यांगों को सबसे अधिक रोजगार देने के मामले में छत्तीसगढ़ चौथे स्थान पर है। इसके अलावा सर्वाधिक परिवारों को सौ दिनों का रोजगार देने में छठवें स्थान और लक्ष्य के विरूद्ध कार्य पूरा करने में भी छत्तीसगढ़ सातवें स्थान पर है। प्रदेश में इस वर्ष के अप्रैल और मई माह में मनरेगा श्रमिकों को कुल तीन सौ पचपन करोड़ छब्बीस लाख रूपये की मजदूरी का भुगतान किया गया है। अब कुछ अन्य खबरें संक्षेप में। प्रदेश के वन विभाग द्वारा 25 जून से घर पहुंच पौध वितरण कार्यक्रम की शुरूआत की जाएगी। इसके लिए विभाग द्वारा इस वर्ष दो करोड़ सत्ताईस लाख पौधों के वितरण का लक्ष्य रखा गया है। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने कहा है कि प्रदेश सरकार ने कोरोना टीका के नाम पर विधायक निधि की राशि वापस ले ली थी, जिसे अब विधायकों को वापस करना चाहिए, क्योंकि अब टीकाकरण का सारा जिम्मा केन्द्र सरकार उठा रही है। दंतेवाड़ा जिले के किरंदुल में सुरक्षा बलों ने एक माओवादी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार माओवादी कोरोना संक्रमित पाया गया, जिसे कोविड केयर सेंटर में भर्ती कराया गया है। यह मामला अरनपुर थाना क्षेत्र का है। और गरियाबंद पुलिस ने सरकारी नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करने के आरोप में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि किसानों को उनके खेतों तक सुविधाजनक पहुंच के लिए प्रदेश में जल्द ही धरसा विकास योजना शुरू की जाएगी। केंद्रीय इस्पात मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान कल भिलाई इस्पात संयंत्र के नवनिर्मित जंबो कोविड केयर सेंटर का वर्चुअल रूप से उद्घाटन करेंगे। राज्य सरकार की कथित विफलताओं के बारे में जनता को जागरूक करने के लिए भारतीय जनता पार्टी बारह जून से महाअभियान चलाएगी। और प्रदेश में आगामी एक दो दिनों में मानसून के सक्रिय होने की संभावना। मौसम विभाग ने कल कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने की दी है चेतावनी। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।